तो guys I hope कि आप सभी के admission हो गए होंगे, जो बच्चे counseling through admission लिए उनके भी admissions हो गए, और जो बच्चे अपना diet admissions लिए उनके भी admission हो चुके हैं, तो सभी बच्चों के भी admission हो चुके हैं, admission होने के बाद जो आपका second work होता है, वो आपका होता है guys scholarship का form fill करना, I hope कि बहुत सारे बच कियोंगे, ऐसा हो सकता है, तो उसके लिए कुछ documents की need होती है, और क्या है आपके last date, वो सारी चीज़े आज कि वीडियो में बताएंगे, लेकिन उसके पहले जान लिए, जो बच्चे dat admissions लिये हैं, उनका भी scholarship आता है, अगर आपने internets exam दे रखा है, और आपने dat admissions लिया है, तो आपका scholarship आता है, बिल्कुल इसके लिए मिश्यन तरहिए, प्रॉपर तरीके से form भरिएगा, ताकि scholarship आपको मिल दाए, तो guys आएए बात कर लेते हैं, application कब से start हुआ, क्या है इसकी last date और क्या क्या आपको चाहिए documents, तो application जो वीगिन हुआ था guys, वो एक जुलाई से start हु इसकी last date है, वो बीस दिसंबर है, बीस दिसंबर दोजार चौबीस तक आप अपना scholarship का form submit कर सकते हैं, भर सकते हैं, बीस दिसंबर आपका last date है, registration का, यह आप अपना जो registration कराएंगे, वो बीस दिसंबर तक करा सकते हैं, आपके पास एक अच्छा खासा time अभी भी बचा इस साल का जो अंतिम दिन है, 31 दिसंबर, उस दिन तक आपका form complete हो जाना चाहिए, उसके last date आपका 31 1224 है, college को भी आपको hard copy submit करनी होती है, college को जो आप hard copy submit करोगे, उसकी जो date है guys, 5-1-2025 है, यनि 5 जनुरी 2025 तक आपको अपने college को hard copy submit कर देना है, हो सकता है form भरते वक्त 31-2024, यनि 29 जनुरी 2025 से लेके 5 February 2025 तक का है, यनि 5-6 दिन का आपको time मिलता है, correction करने का, अगर आपके form में कोई correction है, तो उसे भी आप improve कर सकते हैं, अब गईस बात कर लेते हैं, किस-किस document की need होती है scholarship के form बनने में, अगर documents आपके un complete ranker done है, तो आपके scholarship आने में दिक्कत अगर आपके documents proper है, तो 100% आपका possibility बन जाते हैं, कि आपके scholarship है, लेकिन सारे बच्चों की आई, इसके भी कोई guarantee नहीं रहती हो, बजट के उपर depend करता है guys, डाकॉमेंट में आपका चाहिए last qualifying, exam mark seat, आपने graduation में, जो भी exam अपना crack किया, उसके mark seat आपको चाहिए, cast certificate चाहिए, कास्ट certificate नहीं बना है, तो बनवा लीजिए, recently रहेगा, ज्यादा better रहेगा guys, income certificate पहले का मत लगाईएगा, जो recently income certificate है, वहीं लगाईएगा, नहीं बना रखा है, बनवा लीजिए, time है, अच्छा खासा, bank passbook वही दीजिएगा, bank passbook जिसमें अधार का link हो, वैसे सबी लोग अधार link रहते हैं, आजकल compulsory हो गया है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, जिसमें अधार card link है, उसी bank का passbook आपको submit करना है, फी receipt number आपने अपना admission लिया होगा, आपने fee जमा किया है, फी receipt number चाहिए आपको, animal non refundable amount क्या है, enrollment number आपको लिखना है, आधार card का number लिख लिखे हैं, उनको scholar से form बनने के लिए कुछ नहीं करना है, उन्होंने फरस्ट एर में form भर रखा है, उनको अपना renewal करना होता है, renewal करने के लिए उनका पहले का registration number था, उसी number से वो अपना login करके, जो भी उसमें interface चीजे मागी जाएंगी, उसको आप fresh, यानि आप सारी चीजे fill कर दीजे, उसके बाद आपका form submit हो जाएगा, यहीं आपको ज़्यादा कुछ documents बर नहीं लगाना है, आप पर renewal है, तो आपको renewal करने के लिए, जो आपका पहले का registration number था, उसी number से आपको login करना है, login करने के बाद उसमें जो details मागे जाएंगे, उसको आप अच्छे से fill कर द दीजे, उसके बाद guys आपका form submit हो जाएगा, तो यह आपकी scholarship ही details रही, I hope कि आप सभी को clear हो गया होगा, scholarship को लेके आगे जो updates आते रहेंगे guys हम आपको अपने बताते रहेंगे चैनल पे, अगर आप इस चानल पे पहली बार budget किये हैं, और आप चाहते हैं यहां जुड़े आप इसे subscribe खुले ना क्योंकि जितने authentic information होगे, उस सारी information यहां देते हैं, साथी साथ आपकी वेड़ी classes भी run करने वाले हैं, जल्दी ही हम आपका course launch कर रहे हैं, thank you guys, जैंत